दोस्तों, मैं faraz malik. इस वक्त एक बड़ी खबर सामने आई है। Nupur Sharma, जिसने पैगंबर मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के बारे में विवादित टिप्पणी की थी, उसको बीजेपी ने बाहर निकालकर फेंक दिया है। बीजेपी ने पार्टी से बाहर का रास्ता दिखा दिया है। साथ ही साथ एक टटपुंजिया नेता जो था दिल्ली का नवीन जिंदल, जिसने पैगंबर मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के बारे में एक ट्वीट किया था, उसको भी बीजेपी ने बाहर का रास्ता दिखा दिया है। काफी ज्यादा हंगामा हुआ था, आपको पता होगा, परसों हिंसा भी हुई कानपुर में इसी मामले को लेकर, लेकिन अब बीजेपी ने इन दोनों नेताओं को अपनी पार्टी से बाहर फेंक दिया है। बीजेपी ने क्या कुछ कहा है इनको बाहर निकालते हुए, ये आपको सुनना चाहिए। लगातार बीजेपी के ऊपर ये आरोप लग रहे थे कि उनके नेताओं ने पैगंबर मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के बारे में उल्टी सीधी बातें की हैं और इसको लेकर देश विदेशों में भी चर्चाएं हो रही थीं। तो इसी को लेकर अब बीजेपी ने कार्रवाई की और दोनों नेताओं को फेंक दिया। भाजपा के राष्ट्रीय महासचिव वरुण सिंह ने एक लेटर जारी करते हुए कहा कि हम सभी धर्मों और उनके पूज्यों का, यानी जो पूर्वज हैं, उन सभी का सम्मान करते हैं, इसलिए इनके ऊपर कार्रवाई करते हुए इनको बाहर निकाल रहे हैं। भाजपा की तरफ से बयान जारी करते हुए कहा गया कि आजादी के 75वें साल में एक भारत श्रेष्ठ भारत की भावना लगातार मजबूत हो रही है। हमारी पहली प्राथमिकता अखंड भारत और विकास है। देश की एकता बनी रहे, इसलिए हम लगातार काम कर रहे हैं। बीजेपी की तरफ से जारी किए गए बयान में आगे कहा गया कि भारत के हजारों वर्षों के इतिहास में प्रत्येक धर्म फला फूला। भारत किसी भी धर्म के किसी भी धार्मिक व्यक्ति के अपमान की कड़ी निंदा करता है। पार्टी उस विचारधारा के सख्त खिलाफ है जो किसी भी संप्रदाय या धर्म का अपमान करती है। बीजेपी ऐसे किसी विचारधारा का प्रचार नहीं करती है। तो बहुत बड़ी बड़ी बातें कही हैं बीजेपी की तरफ से और इन दोनों को बाहर निकाल दिया है। बीजेपी ने कहा हम सभी का सम्मान करते हैं और ऐसे लोगों का बिल्कुल भी समर्थन नहीं करते हैं। लेकिन अब देखने वाली बात होगी कि जितनी सारी एफआईआर इसके ऊपर हुई है नूपुर शर्मा के ऊपर, तो इसके ऊपर कोई कार्रवाई होगी क्या? बीजेपी इसके ऊपर कोई कार्रवाई करवाएगी? तो ये बड़ी खबर सामने आ रही है कि नूपुर शर्मा को और दिल्ली बीजेपी के वो टटपुंजिया एक प्रवक्ता नवीन जिंदल, इसको भी बाहर का रास्ता निकाल दिया। इसने सवाल पूछा था ना, ट्वीट मैंने आपको कल भी दिखाया था, एक बार फिर से देख लो। तो किस तरीके के ये लोग बेहुदा ट्वीट कर रहे थे, लेकिन बीजेपी ने कहा कि हमारी पार्टी ऐसे लोगों की विचारधारा के सख्त खिलाफ है, हम सभी के पूर्वजों का और सभी धर्मों का सम्मान करते हैं। तो बीजेपी की ये जो कार्रवाई हुई है इन दोनों के ऊपर, इससे आप कितना ज्यादा सहमत हैं? कमेंट बॉक्स में अपनी राय भी जरूर बताएं।